हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग PROFIT LOSS का तीसरा वीडियो देख रहे हैं। इसमें <clears throat> जब दो वस्तुओं का कॉस्ट प्राइस समान हो या दो वस्तुओं का सेलिंग प्राइस समान हो और एक को एक्स परसेंट प्रॉफिट पे और दूसरे को एक्स परसेंट लॉस पर बेचा जाता हो तो क्या होगा। तो ये NTPC और Ssc का आने वाला क्वेश्चन है, उसमें ये उसका फेवरेट क्वेश्चन है, तो इसको अच्छे से देखेंगे। बिहार सचिवालय वाले, बिहार दरोगा वाले, ये सब भी इन क्वेश्चंस को अच्छे से देखेंगे। तो देखिए क्या कह रहा है कि पहले यदि दो वस्तुओं का सीपी समान हो, पहले क्या समान है, सीपी। सीपी मतलब कॉस्ट प्राइस। मान लो कि पहले का क्रय मूल्य पाँच सौ रुपया, दूसरे का भी पाँच सौ रुपया, और पहले को एक्स परसेंट लाभ और दूसरे को एक्स परसेंट हानि पर बेचा जाता हो तो न तो लाभ होगा और न ही हानि, मतलब प्रॉफिट और लॉस कुछ भी नहीं होगा। समझ में आ रहा है? यानी टोटल सेलिंग प्राइस बराबर टोटल कॉस्ट प्राइस, या ऐसे कहें कि प्रॉफिट इक्वल टू लॉस। जितना रुपए का प्रॉफिट उतना रुपया लॉस। कब? कंडीशन क्या है? सीपी समान है। अगर सीपी समान है, समान में खरीदे और एक को दस परसेंट लाभ पर और दूसरे को दस परसेंट हानि पर बेचा गया, तो पहला भी पाँच सौ का दस परसेंट पचास लाभ हुआ और दूसरा भी पाँच सौ का दस परसेंट यानी पचास हानि हुआ, तो लाभ और हानि सेम हो गया। या कहेंगे कि टोटल सीपी बराबर टोटल एसपी, क्योंकि नो प्रॉफिट नो लॉस। अगला है दो वस्तुओं का एसपी समान हो, एक वस्तु को यहाँ क्या है, एसपी समान है, सेलिंग प्राइस समान है, एक को आप एक्स परसेंट लाभ पर और दूसरे को एक्स परसेंट हानि पर बेच रहा है, तो ऐसे केस में हमेशा हानि होगा, लॉस होगा, और वो हानि परसेंट हो, बराबर होगा एक्स स्क्वायर बाई हंड्रेड परसेंट। ऐसे केस में हमेशा लॉस होगा, एक्स स्क्वायर बाई हंड्रेड परसेंट हमेशा लॉस होगा, और ये लॉस परसेंट क्या होगा, एक्स स्क्वायर बाई हंड्रेड। तो ध्यान क्या रखना है, एसपी समान हो तो लॉस होगा, सीपी समान है तो नो प्रॉफिट नो लॉस होगा। दूसरा condition X percent profit X percent loss, यहाँ भी X percent profit X percent loss. तो आज हम लोग कुछ आगे के क्वेश्चंस को देखते हैं, ये कॉन्सेप्ट भी ध्यान में रखेंगे, इसका यूज होगा।
तो क्वेश्चन देखें, एक व्यक्ति दो मशीन प्रत्येक तीन सौ छियानवे में बेचता है, प्रत्येक तीन सौ छियानवे यानी दोनों का सेलिंग प्राइस तीन सौ छियानवे है। अच्छे से समझेंगे चीजों को। एक पर उसे दस परसेंट का लाभ होता है और दूसरे पे दस परसेंट की हानि होती है। देखो यहाँ ये दस परसेंट का प्रॉफिट है और दूसरे पे दस परसेंट का लॉस है, और प्रत्येक इतना में बेचा जाता है, यानी एसपी सेम है, एसपी समान है, तो क्या होगा? लॉस होगा। और लॉस परसेंट बराबर क्या होगा? तो दस का स्क्वायर बटा सौ, यानी सौ बटा सौ, यानी एक परसेंट, एक परसेंट लॉस, यानी ऑप्शन टू। यहीं पर हम लोग थोड़ा और पढ़ें। अगर कहा कितना लॉस तो एक परसेंट लॉस, अगर कहता है कितना रुपया लॉस, तब यहां ध्यान दो, अगर एक परसेंट लॉस है तो एसपी का परसेंट क्या होगा? अच्छे से सोच के जवाब दो। बोल तो बोलो, मेरे साथ बोल के प्रैक्टिस कर सकते हो, घर में है तो क्या हो गया। तो ये हम लोग क्या जान रहे हैं, सीपी सौ होता है आ एक परसेंट लॉस है तो एसपी क्या होता, नाइन्टी नाइन परसेंट, एक घट जाता, और वो नाइन्टी नाइन परसेंट बराबर दो गुना तीन सौ छियानवे, क्योंकि तीन सौ छियानवे तो एक का है और हम दो का है, तो दो गुना तीन सौ छियानवे। और उसके बाद मैं बार बार क्या बतला रहा हूं, पहला लाइन वो लिखो जो इंफॉर्मेशन दिया हुआ है और दूसरा वो लिखो जो निकालना है। तो दूसरा में अगर सीपी पूछता तो हंड्रेड परसेंट, लॉस पूछता तो वन परसेंट। आगे ऐसे क्वेश्चंस मिलेंगे, घबराएंगे नहीं, ठीक है। आगे क्वेश्चन आने वाला है, तो देखिए अगला क्वेश्चन, भुवनेश ने दो टेप रिकॉर्डर समान कीमत पर बेचता है। यहाँ पैसा ही नहीं दिया, सीधा लिख दिया समान कीमत पर बेचता है। ध्यान देना, एक पर दस परसेंट का लाभ और दूसरे पे दस परसेंट की हानि, और रुपीज गायब कर दिया। पहले वाला में था भी तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ दिखा रहा है कि किसी एग्जाम में ऐसे आया तो लॉस होगा, और वो लॉस क्या होगा, टेन स्क्वायर बाई हंड्रेड, यानी एक परसेंट लॉस, एक परसेंट क्या होगा, लॉस होगा, यानी सेकेंड ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखें, एक कार और एक जीप प्रत्येक को दो लाख चालीस हजार रुपये में बेचा गया। सेकेंड हैंड होगा, नया वाला रहता था दो लाख में कहाँ से मिलेगा, सेकेंड हैंड होगा। दो लाख चालीस हजार में बेचा गया, कार को बीस परसेंट हानि पर और जीप को बीस परसेंट लाभ पर बेचा गया।
पहली बात ये कि प्रत्येक को दो लाख चालीस हजार यानी एसपी सेम है। दूसरा चीज देखें कि पहला बीस परसेंट हानि है और दूसरा बीस परसेंट लाभ है, तो ऐसे केस में हमेशा क्या होगा, लॉस होगा, और वो लॉस बराबर क्या होगा, तो बीस स्क्वायर बट्टा सौ, डेट इज चार परसेंट लॉस होगा। परसेंटेज पूछता तब तो पेन लगाए बिना आप जवाब दे देते, लेकिन क्या कह रहा है, संपूर्ण लेन देन का परिणाम हुआ, क्या हुआ, ये रुपीज में है, गेन एक हजार रुपये का, लॉस बीस हजार का, गेन पाँच सौ का, क्या या पहला था नाइदर लॉस नॉर गेन। तो हम लोग देखते हैं चार परसेंट लॉस है तो एसपी क्या होगा, सौ माइनस चार, छियानवे परसेंट। ये लिखने की आवश्यकता तो नहीं कि हंड्रेड में से चार घटा ले, और ये बराबर दो गुना दो लाख चालीस हजार। अब ध्यान देंगे कि छियानवे परसेंट दिया हुआ है, अगर क्वेश्चन कहता सीपी बताओ तो दूसरा लाइन सौ परसेंट लिखते हैं। मैं बार बार इस चीज को बता रहा हूं कि पहला लाइन जो इंफॉर्मेशन दिया हुआ है और दूसरा लाइन जो निकालना है, लेकिन ये कह रहा है लेन देन का परिणाम क्या हुआ, तो परिणाम तो या तो लाभ होगा या हानि होगा, तो यहाँ लाभ ये हानि है, मतलब चार परसेंट बराबर पूछ रहा है क्या, तो दो गुना दो लाख चालीस हजार डिवाइडेड बाई नाइन्टी सिक्स, ये तो आ गया इंटू चार। अब बताओ चार से ये चौबीस बार में, चौबीस से ये कट जाएगा दस हजार, तो दस दुना बीस हजार का लॉस हुआ। समझ में आया? फिर से ध्यान देंगे, ये एसपी और कह रहा है इस संपूर्ण लेन देन में क्या हुआ, क्या परिणाम हुआ, तो लॉस हुआ, और लॉस कितना हुआ, चार परसेंट हुआ। तो जब छियानवे परसेंट दिया हुआ है तो चार परसेंट कितना निकाल लेंगे। तो इतने टाइप से ये क्वेश्चन पूछ सकता है। अगर ऐसा क्वेश्चन आया, आएगा ही किसी न किसी एनटीपीसी के सीटिंग में, जीडी वाले एग्जाम्स में ये क्वेश्चन मिलेगा, बिहार सचिवालय के एग्जाम में, दरोगा के एग्जाम्स में आने के चांसेस हैं। तो छियानवे परसेंट दो गुना दो चालीस, सीधा चार परसेंट।
शायद किसी को प्रॉब्लम नहीं। अगला क्वेश्चन, एक टेलीविजन और एक रेफ्रिजरेटर प्रत्येक को बारह हजार में बेचा गया। फिर देखो, प्रत्येक को बारह हजार में बेचा गया, टेलीविजन को लागत के बीस परसेंट की हानि पर बेचा गया और रेफ्रिजरेटर को बीस परसेंट लाभ पर बेचा गया। तो यहाँ भी क्या होगा, लॉस तो होगा ही, और लॉस क्या होगा, तो बीस स्क्वायर बटा सौ यानी चार परसेंट का लॉस होगा। ये परसेंट बतलाता है और परिणाम पूछ रहा है, रिजल्ट पूछ रहा है, तो फिर छियानवे परसेंट बराबर सीधा लिख दें क्या, बारह दूना चौबीस हजार, तो चार परसेंट बराबर तो चौबीस हजार डिवाइडेड बाई ये नाइन्टी सिक्स तो नीचे आ जाएगा और इंटू चार, चार से ये चौबीस बार में और ये एक हज़ार में। आंसर तो आप निकाल लोगे। आपका पूरा फोकस होना चाहिए कि CONCEPT क्या है, कैलकुलेशन पे ध्यान बाद में देंगे, क्या CONCEPT हमको समझ में आ रहा है। अगर CONCEPT में प्रॉब्लम हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखना। अगला क्वेश्चन ध्यान देंगे और जिनसे बने पढ़ने के साथ सॉल्व भी करिए। क्या कह रहा है, एक व्यक्ति एक टेबल को दस परसेंट के लाभ पर बेचता है। यदि उसने टेबल को पाँच परसेंट कम कीमत पर खरीदा होता और अस्सी रुपया अधिक में बेचा होता तो बीस परसेंट का लाभ हुआ होता। एक और क्वेश्चन पहले हम लोग देख लें। ये एक व्यक्ति ने एक वस्तु बीस परसेंट हानि पर बेची, यदि उसने उस वस्तु को बारह रुपया अधिक में बेचा होता। ये टाइप कल के क्लास में हम लोगों ने देखा था, फिर भी एक क्वेश्चन ये दिखा रहा है। हम लोग क्या जानते हैं कि सीपी तो होता है हंड्रेड परसेंट और कह रहा है एक व्यक्ति ने एक वस्तु बीस परसेंट हानि पर खरीदी, यानी पहला एसपी क्या होगा अस्सी परसेंट और बारह रुपया अधिक में बेचा होता, अधिक में बेचा होता यानी विक्रय मूल्य का अंतर है कि पहले हम जितना में बेच रहे थे उससे अब बारह रुपया अधिक में बेच रहा है। डिफरेंस ऑफ सेलिंग प्राइस, ये विक्रय मूल्य का अंतर हुआ। तो जब पैसा ये रुपीज में, ये रुपीज ट्वेल्व, जब ये विक्रय मूल्य का अंतर है तो हमको भी परसेंटेज विक्रय मूल्य का अंतर चाहिए। तो उसके लिए दो एसपी है, तो एक एसपी हुआ अस्सी परसेंट और दूसरा एसपी हुआ एसपी टू एक सौ दस परसेंट। अब दोनों का अंतर अंतर मतलब बड़ा माइनस छोटा तीस परसेंट, और ये तीस परसेंट बराबर है रुपीस बारह। तो लागत मूल्य पूछ रहा है मतलब सौ परसेंट कितना, तो बारह बटा तीस गुना सौ, एक जीरो कैंसिल, तीन से ये चार, आंसर क्या होगा रुपीज चालीस। आंसर क्या होगा रुपीज चालीस। फिर से देख लो, एसपी कितना है एट्टी परसेंट, एट्टी परसेंट कहाँ से आया, बीस परसेंट हानि पर। फिर उसको क्या करा, बारह अधिक में बेचता तो दस परसेंट का लाभ होता। दूसरा एसपी एक सौ दस परसेंट, दोनों का अंतर तीस परसेंट, तीस परसेंट बारह तो सौ परसेंट। तो ये क्या था, एक ही सीपी था हंड्रेड परसेंट और दो दो एसपी दिया हुआ था, तो हम लोग निकाल लिए। कई बार क्वेश्चन में ऐसा रहेगा कि अगर सीपी में चेंज करेगा क्या कि अगर वो उसे दस परसेंट कम में खरीदा होता या बीस परसेंट कम में खरीदता या पंद्रह परसेंट ज़्यादा में खरीदता, तब इतने परसेंट का लाभ होता। तो दोनों क्वेश्चन के डिफरेंस को समझेंगे। यहाँ केवल पहले बीस परसेंट हानि है और दूसरा दस परसेंट लाभ है। अब अगला क्वेश्चन जो हम लोग देखने जा रहे हैं उसमें क्या है कि सीपी भी दो दो है। तो देखें क्या है ये क्वेश्चन। एक व्यक्ति एक टेबल को दस परसेंट के लाभ पर बेचता है। यदि उसने टेबल को पाँच परसेंट की कीमत पर खरीदा होता, पाँच देखो कम पर खरीदा होता, तो पहला सीपी तो सौ परसेंट, ठीक है, सीपी वन, तो पहला एसपी कितना होगा, दस परसेंट का लाभ है एक सौ दस परसेंट। आगे क्या कह रहा है, यदि उसने टेबल को पाँच परसेंट कम कीमत पर, यानी सीपी टू अगर पंचानवे परसेंट होता तो बीस परसेंट का लाभ होता, तो एस पी टू कैसे निकालेंगे, तो पंचानवे गुना, इसी लाइन को ध्यान से देखना, बस बाकी सब पहले जैसा है, बीस छक्के एक सौ बीस, बीस पच्चीस सौ, पाँच से ये उन्नीस, उन्नीस छक्के एक सौ चौदह परसेंट। सीपी पहला सीपी सौ परसेंट, पहला एसपी एक सौ दस परसेंट, अगर पाँच परसेंट कम में खरीदा होता, ध्यान से देखो, यानी दूसरा सीपी भी है तो, और ये अस्सी रुपये अधिक में बेचा होता, इसमें मत फंसना, इसको बाद में हम लोग देखेंगे, क्या कर कब देखेंगे, बाद में। तो बीस परसेंट का लाभ होता तो इस पंचानवे गुना एक सौ बीस बटा सौ, एक सौ चौदह परसेंट। अब देखो पहला एसपी एक सौ दस, दूसरा एसपी एक सौ चौदह, अब अंतर परसेंटेज।
एसपी का अंतर कितना हो गया? तो 114% माइनस 110%। पढ़ने के साथ आप लोग निकाल लिए होंगे 4%, और ये 4% बराबर है रुपीज 80, तो 100%, तो 80 बटा 4 गुना 100 काट करके आंसर निकाल, कितना रहा है? 4 से 20 बार में आंसर 2000। तो दोनों दो टाइप का क्वेश्चन दोनों समझ में आ गया होगा, एक ये वाला और एक जो अभी बताया। थोड़ा दोनों पे अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे। अब माइन्यूटली देखने का कोशिश करना कि कहाँ पे स्ट्रेस है, किस चीज को देखना है। दो सीपी है और दो एसपी का परसेंट निकालेंगे, एक सीपी है और दो एसपी परसेंट है। अगला क्वेश्चन, एक आदमी एक वस्तु को 15% के लाभ पर बेचता है, यदि उसे ने इसे 10% कम में खरीदा होता और 4 रुपया कम में बेचा होता तो 25% का लाभ होता। क्या ये क्वेश्चन सेम है? क्या हम लोग यहाँ पे पहला सीपी 100 ले सकते हैं? क्या पहला एसपी 15% लाभ है तो 115% लिख दें? क्या इसे 10% कम में खरीदता तो सीपी टू नाइन्टी लिख दें, 90%, और एसपी टू क्या हो जाता तो ये 90 गुना 125 बटा 100 हो जाता, तो ये भी परसेंट निकल जाएगा। फिर दोनों का अंतर बराबर कितना, परसेंटेज डिफरेंस बराबर कितना, रुपीज फोर, तो 100% कितना। ये सभी लोग सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखना। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है, एक व्यापारी ने एक वस्तु खरीदी और उसे 5% हानि पर बेच दिया। यदि उसने इसे 10% कम में खरीदा होता और 33 अधिक में बेचा होता तो 30% का लाभ होता। क्वेश्चन सेम है, लेकिन यहाँ पे 10% कम में खरीदा होता। A businessman bought an article and sold it at a loss of 5%. If he had bought it for 10% less. Same question, तो इसको भी बना करके आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखेंगे। हर एक को लिखना है, ये नहीं कि एक का कमेंट देख करके हम लोग वही आंसर उतारते चले जाएं। अगला क्वेश्चन, पूजा एक घड़ी 20% लाभ पर बेचना चाहती है, उसने इसे 10% कम कीमत पर खरीदा और रुपीस 30 कम पर बेचा, लेकिन फिर भी उसे 20% का लाभ हुआ। ये भी सेम क्वेश्चन है। क्या कि पहला सीपी कितना 100%, पहला एसपी कितना 120%, 10% कम में खरीदा होता यानी सीपी टू नाइन्टी और फिर एसपी टू नब्बे गुना एक सौ बीस बटा सौ, दो जीरो काट दो, बारह नमा एक सौ आठ। फिर दोनों का परसेंटेज अंतर कितना हो रहा है, 120 से 8 घटा दो, 12%, और ये 12% कितना दिया हुआ है 30, लागत पूछ रहा है 100%। आंसर निकालकर कमेंट बॉक्स में डालना। क्वेश्चन से मैं अगला क्वेश्चन देखें। ए बी को 10% के लाभ पर एक साइकिल बेचता है, बी सी को 20% के लाभ पर बेचता है। ध्यान से देखो, ए किसको बेचा, बी को। अब बी किसको बेचा, सी को, और सी कितना दे रहा है, 264। तो हम लोग सबसे पहले ए का कॉस्ट प्राइस, ए का सीपी क्या मान लें, रुपीज एक्स। अब देखो एक्स लिख लिया, ए किसको बेच रहा है, बी को, 10% लाभ पर, तो 110 बटा सौ इतना में बी खरीदा। बी ने सी को 20% के लाभ पर, तो गुना 120 बटा सौ, और सी इसके लिए कितना दे रहा है, 264। एकदम पढ़ने के साथ, पहला अगर 10% लाभ है तो 110 बटा सौ, अगर 10% हानि होता तो 90 बटा सौ। ये 20% लाभ है तो 120 बटा सौ, अगर 20% हानि होता तो 80 बटा सौ बराबर दो सौ चौंसठ। चाहे तो ये दो जीरो हटा ही देते हैं, और x बराबर क्या होगा, तो दो सौ चौंसठ गुना सौ, और ये ग्यारह गुना बारह नीचे आ जाएगा। लिख दो, गुना भाग करके सॉल्व करके निकाल लो। देखिए बारह दूना चौबीस, दो चार, बारह दूना चौबीस, ग्यारह से दो बार में आंसर दो सौ। बहुत आसान होता है ये क्वेश्चन। बी को बेच रहा, बी सी को बेच रहा, सी डी को बेचे, डी ई को बेचे, तो भी सबको एक ही लाइन में लिखेंगे। ठीक है, एक और क्वेश्चन देखें। ए एक वस्तु को 10% के लाभ पर बेचता है, बी 5% के लाभ पर, और सी इसके लिए सेम क्वेश्चन। तो एक ही बार में स्टेप बोलो, बोलते रहो। एक्स गुना एक सौ दस बटा सौ गुना एक सौ पाँच बटा सौ, और ये बराबर कितना है, चार सौ बासठ। तो क्या निकाल लेना है, एक्स। इतना काम तो कर सकते हैं, कीजिए। जॉब लेना है कीजिए।
अगला देखें, एक निर्माता एक थोक व्यापारी को 10% लाभ पर एक वस्तु बेचता है। फिर वही चीज है। अब देखो, निर्माता बेचा किसको? थोक व्यापारी को। थोक व्यापारी किसको बेचा? रिटेलर को। रिटेलर किसको बेचा? कस्टमर को। यानी हम ऐसे ही ये x इंटू पहला 10% लाभ है 110 बटा सौ, दूसरा 20% लाभ है 120 बटा सौ, तीसरा 15% हानि है तो पचासी बटा सौ, और ये बराबर है छप्पन हजार एक सौ। बस एक्स निकाल लेंगे। आप भी नहीं कहना कि निकाल लेंगे, आप निकालना और ऐसे क्वेश्चंस पे प्रैक्टिस करेंगे। आज इतना टाइप देखा, सारे को अच्छे से फेयर कॉपी में नोट करते चलो। क्लियर है? तो आज का क्लास हम यहीं रोकते हैं, फिर मिलते हैं अगले क्लास में।